क्या दोस्तों, स्वागत है आप सभी का trading chanakya के यूट्यूब चैनल में। स्टार्ट कर रहे हैं stock market news की। 18-march2019 की कुछ अपडेट अवेलेबल है, इसको देख लेते हैं। साथ में देखेंगे निफ्टी के ऊपर इंट्राडे technical दोस्तों क्या कहता है। चलिए पहली दोस्तों हमारे पास अपडेट आ रही है जम्मू एंड कश्मीर बैंक से। पीएनबी मेटलाइफ इंडिया की जो इनके पास हिस्सेदारी थी, वो हिस्सेदारी ये Oman India joint investment fund को बेचने वाले हैं और ये जो सौदा है अप्रोक्स 135 करोड़ रुपए में होगा। खबर आने के बाद शेयर के अंदर ज़बरदस्त बढ़ोतरी देखने को मिली, साढ़े आठ परसेंट की बढ़त के साथ दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर बैंक का जो शेयर है आज के दिन बढ़त के साथ बंद हुआ। दूसरा अपडेट आ रहा है ashoka buildcon से। झारखंड संपूर्ण जीवन अच्छा दान योजना चरण सेकंड के तहत झारखंड में पैकेज फोर के ग्रामीण विद्युतीकरण कार्यों के लिए और झारखंड बिजली वितरण निगम से इनको टेंडर मिले हैं। कंपनी को 170 करोड़ रुपए का टेंडर मिला है और एक हल्की सी बढ़त के साथ दोस्तों ये बंद हुआ है। दूसरा दोस्तों अपडेट आ रहा है S, S P M L infra से। गुजरात, मणिपुर और पंजाब में जलापूर्ति प्लस सिंचाई परियोजना के लिए चार नए टेंडर मिले हैं। कंपनी को कुल अगर टेंडर की बात करें तो आ, तकरीबन ये 880 करोड़ रुपए के टेंडर हुए होते हैं, रकम जो होती है, और शेयर जो है दस परसेंट की बढ़ोतरी के साथ दोस्तों बंद हुआ है। लास्ट अपडेट आ रहा है dhfl से। dhfl के जो निदेशक मंडल है, मंडल ने अवांश, Avanse financial service, Avanse financial service company की पूरी हिस्सेदारी बेचने के लिए मंजूरी दे दी है। dhfl बारबर्ग पिंकस ग्रुप की सहयोगी ओली वाइन इन्वेस्टमेंट को अवांश फाइनेंस सर्विसेज के अप्रोक्स अगर हम ये रकम लगाएं, एक सेकंड कैलकुलेट कर लेते हैं, ये दोस्तों रकम होती है एक करोड़ ninety two lakh fifty thousand seven hundred ninety share जो है बेचेगी और जो शेयर आज के दिन ढाई परसेंट की बढ़ोतरी के साथ दोस्तों बंद हुआ है। बात कर लेते हैं निफ्टी के इंट्राडे technical के ऊपर। चार्ट हमारे पास अवेलेबल है। लास्ट, लास्ट टाइम की जो कंडीशन है वो आपने देखी है कि किस तरीके से बाजार गया है, नीचे की सपोर्ट लाइन का उसने सम्मान करा है और ऊपर ही कहीं जा कर के क्लोजिंग दी। हालांकि जहां आप ट्रेड लेते तो बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन कुछ हद तक कुछ पॉइंट्स दस पंद्रह पॉइंट्स का तो प्रॉफिट आता और कोई ख़ास प्रॉफिट वाली बात नहीं मानी जा सकती। बात कर लेते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे क्या पॉसिबिलिटी रह सकती है। देखिए ऊपर का जो रेजिस्टेंस है वो बन जाएगा अब सपोर्ट लेवल, और जो अब अगला रेजिस्टेंस लेवल आता है वो आता है ये वाला, ये है ग्यारह हज़ार चार सौ नब्बे, नीचे का लेवल है ग्यारह हज़ार चार सौ पचास। तो ये चालीस पॉइंट का बीच में डिफरेंस है, आप इसको कंसीडर कर, कर सकते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग डे पे एज ए डेमो ट्रेडिंग। देखिए क्या पॉसिबिलिटी बनती है। मैं जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कमाल की कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।